आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सब से आगे आदिठ ठाके और यहां तक की पूरवर्ती महाविकार सागारी सरकार में उपमुक्य मंत्री रही अजित्वार के खिलाफ हलफ नामे पर हस्ताक्षर करने के लिए उन पर दवा बनाने की कोशिश की थी PTI के अनुसार शर्पवार के करीवी देशमुक ने ये भी दावा किया कि जब फरनवीज के रहे मंत्री थे ताव एक विचौली ने कथित तोर पर उन्हें फरनवीज का संदेश पहुचाया था फरनवीज ने आरोपों से इंकार किया और देशमुक के कई आडियो वीडियो जारी करने की धम की दी जिस पर देशमुक ने पलटवार करती दावा किया कि उनके पास बीजेपी के वर्ष निता के खिलाव गंभीर आरोपों वाली एक पेंट ड्राइब है फरनवीज का पक्ष लेते हुए बीजेपी नीताओं ने कधिर जानकारी छपाने के लिए देशमुक की मंशा पर सवाल उठाया और धन शोधन मामली में उन्हें चिकत्सा आधार पर दी गई जमानत रद्द करने की मांगी राज के कैबरिट मंतरी एवन फरनवीज के करीवी सहयोगी गिरीस महाजन से जब आरोप लगाये जाने की समय के बारें पूछा गया तो उन्होंने कहा कि देशमुक इतने दिनों तक चुप क्यों रहे वे जान बूच कर फरनवीज और राज सरकार की छवी खराब करने की क देशमुक चिकित्स की आधार पर जमानक पर जेल से बाहर आए हैं लेकिन फरनवीज के खिलाफ उनके तीखे हमले को देखते हुए उनकी जमानत रद कर दी जानी चाहिए और ने वापस जेल भेज़ दिया जाना चाहिए फुके ने कहा कि ये राज सरकार की छवी बिगारने का प्रियास है हाला कि देशमुक के बेटे सलिल देशमुक ने दावा किया कि उनके पिता को जवानत इसलिए दी गई क्योंकि धन्शोदर मामले में उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं था बीजेपी के वरिष नेता और कैबिनिट मंतरी चंदरकान पार्टिल ने भी महाजन की बात दोराई कि उन्होंने किस तरह का इनरजी ड्रिंक पीना शुरू कर दिया है जिससे विस तरह की बाते करने लगी अगर उनके पास ऐसी धमाकेदार जान करी थी तो देशमुक को प सिर्फ से ना विधायक संजे सिर्साथ ने कहा कि देशमुक नई कहानी गड़ रहे हैं आप देख रहे हैं एनम की न्यूज और आपको रखे सबसे आगे